हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका हमारे चैनल Gharelu Tips and Tricks में। आज की हमारी जो वीडियो है वो है एकदम फ्रिज जैसा नेचुरल ठंडा पानी को लेकर। नए या फिर पुराने मटके को ठंडा रखने के लिए हम रेडी कैसे करें। अगर आपका मटका पुराना हो चुका है तो उसमें भी पानी ठंडा करने का एक बहुत ही amazing ट्रिक आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। चलिए देखते हैं आज का वीडियो। तो अगली कुछ ही मिनटों में मिलने वाली है आपको ऐसी जानकारी जो कि शायद ही आपको पहले पता होगी। सबसे पहले तो यहाँ पे हम मटके की बात कर लें तो मैंने यहाँ पे लिया है एक नया मटका और इसके अंदर धूल डस्ट जमा है। और इस मटके की बनावट और डिज़ाइन की बात करें तो ये बेहद ही सुंदर है। ये देखिए, मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ। दोस्तों, आपने मटके की आवाज़ सुनी? मटके में एक खनक है और मटके में खनक होना चाहिए, यानी कि मटका आपका एकदम परफेक्ट है, कहीं से क्रैक नहीं है। वो सब आप अच्छे से चेक करके ही लीजिएगा। इनफैक्ट आप उसमें पानी भर के भी चेक करिएगा। चलिए अब हम यहाँ पे इसे देखते हैं कि इस मटके को हमें रेडी कैसे करना है। एकदम ठंडा, इसे हमें ठंडे पानी के लिए तैयार कैसे करना है। दोस्तों, मैंने इसे बाहर रखा है और इसके नीचे रखा है मैंने एक स्टैंड। और अब हम सबसे पहले तो मटके को बहुत ही अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि इसके अंदर होती है बहुत सारी डस्ट। ये ऐसे ही रखी रखी इसमें धूल मिट्टी चिपक जाते हैं, रेड रेड से कलर निकल रहे हैं देखिए। तो इसे साफ करना तो बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, यहाँ पर ना आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि मटके को कभी भी अंदर हाथ डाल के आपको नहीं धोना चाहिए। मटके में अगर आपने हाथ डाल दिया तो मटका कभी भी ठंडा पानी नहीं देगा। ये छोटी सी ट्रिक है लेकिन बहुत ही आजमाई हुई है। तो आप कभी भी उसके अंदर हाथ डालकर ना धोएं, उसे जितना चाहे अच्छे से दो तीन बार धो लें। जब तक ये मटका चलेगा तब तक, वो क्यों, वो मैं आपको आगे बताऊंगी वीडियो में। तो यहाँ पर हम इसे अच्छे से साफ कर लेते हैं। अंदर और बाहर सभी जगहों से मटके को पानी पिलाना बहुत ही ज़रूरी है। अब इसमें हम नॉर्मल पानी भरकर रख देंगे। दोस्तों, अब बारी आती है दूसरी ट्रिक की कि जब आप इस मटके को पानी से भरे तो इसे पूरा भरिएगा, इसे अच्छे से भिगा देंगे, क्योंकि ये मटका नया है इसीलिए इसका थोड़ा पानी में सोख होना बहुत ही ज़रूरी है। ये सारे ट्रिक जो वीडियो में मैं आप सबको बताने वाली हूँ, ये सभी ट्रिक बहुत सालों पुराने हैं, लेकिन इसे हर कोई नहीं जानता। मैंने भी अपनी दादी नानी से सुना है और मेरी मम्मी भी आज तक यही चीज़ें फॉलो करती आ रही है और amazing होता है उनके घर का matke ka pani. इसमें अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इस मटके को कम्प्लीटली पूरा भरना है।
यहाँ देखिए, ऊपर तक मैंने मटके को अच्छे से भरा है। इसका पूरा भरना क्यों ज़रूरी है वो बताती हूँ। यहाँ पर ये जो ढक्कन देख रहे हैं, ये देखिए, इस तरीके का ढक्कन लिया है मैंने। इसके अंदर भी हम पानी भरेंगे और इसे पूरी रात हमें ऐसे ही छोड़ देना है। इससे क्या होगा, मटकी में होते हैं छोटे-छोटे होल्स और ये छोटे-छोटे जो छेद हैं जो कि पानी को एब्जॉर्ब करेंगे और आपकी मटकी अच्छे से पक्की हो जाएगी और साथ ही अंदर तक पानी चला जाएगा और उसकी वजह से हमारी जो मटके का पानी है वो बहुत ज़्यादा समय तक ठंडा ही रहेगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मटके को हमने पूरा गीला कर दिया है। बाहर से भी यहाँ पर इसके ऊपर कोई कपड़ा वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, आप चाहे तो लगा भी सकते हैं। दोनों के अलग-अलग यूज़ हैं दोस्तों। तो यहाँ मटकी को मैंने पूरा कम्प्लीटली ऊपर तक भरा था, ढक्कन में भी पानी भरा था, तो ऑलमोस्ट 8 से 9 घंटे हो चुके हैं। मटके का थोड़ा सा पानी खाली हो चुका है। ये बहुत अच्छा रिजल्ट है क्योंकि मटके के जो पोर्स होते हैं उसके अंदर पानी जा रहा है, इस वजह से मटके का जो पानी है वो कम होते जा रहा है। तो ये बातें आपको शायद कोई नहीं बताएगा, बट मैं आपसे ये शेयर कर रही हूँ क्योंकि मुझे पता है, मुझे बताया गया है बचपन से। आप देख सकते हैं ढक्कन भी खाली हो चुका है, मटकी भी खाली हो चुकी है थोड़ी सी। ये देखिए, ये पानी को, इसे पीना नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना है आपको। जब आप ओवरनाइट यानी कि ऑलमोस्ट 24 घंटे हो चुके हैं, अब मटके के अंदर पानी भर के तो 24 आवर तक पानी हमें पीना नहीं चाहिए। फर्स्ट वाला, क्योंकि पानी जो होता है वो पोर्स के अंदर वाला होता है, तो हमें वो पानी पीना नहीं चाहिए, हमें इसे एक बकेट में कलेक्ट करना है। तो इस पानी को आप अलग-अलग इस्तेमाल कर सकते हैं अपने हिसाब से। इस पानी को मैंने कैसे यूज़ किया है मैं आपको आगे वीडियो में दिखाती हूँ। पहले हम कर लेते हैं मटकी को खाली। हमने यहाँ पर मटकी का पूरा पानी खाली कर लिया है एक बकेट में। देखिए, मटके के ठंडे पानी को हमने दिया है प्लांट में, जिससे हमारे प्लांट भी हैप्पी हैप्पी हो जाते हैं। या फिर आप गर्मियों में पक्षियों के लिए किसी बर्तन में पानी जरूर रखें। ऐसे हैं ये टिप्स। दोस्तों, amazing टिप्स वाली वीडियो के लिए आप मेरे चैनल Gharelu Tips and Tricks में बने रहें। अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अब यहाँ पर ये जो मैं आपको ट्रिक बता रही हूँ उसे ध्यान से देखिए। ये है सेंधा नमक। अब आप सोचेंगे सेंधा नमक ही क्यों?
तो व्रत और उपवास अगर आपका होगा भी तब भी आप इसी मटके से पानी पिएंगे। दोस्तों, हम सेंधा नमक का यूज़ करेंगे। अगर सेंधा नमक नहीं है तो कोई बात नहीं, आप नॉर्मल नमक का भी यूज़ कर सकते हैं। जितनी बड़ी मटकी है उतनी बड़ी मटकी के लिए एक चम्मच नमक काफ़ी है। सबसे पहले मटके को आराम से खाली कर लें। उसके बाद सीधा ही इस नमक को मटके में ऐड कर दीजिए। उसके बाद इसमें गिलास या फिर डेढ़ गिलास जितना पानी आपको डालना है और उन नमक वाले पानी को मटकी के चारों तरफ आपको अच्छे से घुमाना है। अच्छे से यानी कि मटकी के अंदर साइड पूरा नमक वाला पानी लग जाना चाहिए। और इसे दो से तीन घंटे ऐसे ही छोड़ दे। जो एक्स्ट्रा पानी निकलेगा उसे हम फेंक देंगे। उसके बाद थोड़ा सा अच्छा पानी डाल के आप अच्छे से मटकी को वॉश कर लीजिए। जब एक बार मटका नमकीन हो जाए तो वो हमेशा मीठा पानी और ठंडा पानी ही देता है। इस मटके का पानी मीठा रहे इसके लिए तो हमने नमक वाली ट्रिक से इसका इंतजाम कर लिया। अब बारी आती है कि हमेशा मटके का पानी ठंडा कैसे रखें, बिल्कुल फ्रिज जैसा ठंडा। तो उसके लिए आप कोई भी मिट्टी वाली थोड़ी बड़ी बर्तन ले लें जिसमें आपका मटका आ सके। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ऐसे गमलों का भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास गमला खाली रखा था तो मैं इस गमले का ही यूज़ कर रही हूँ। और इसे आप पूरा मिट्टी से भर दीजिए। अगर आपके पास मिट्टी नहीं है तो आप इसमें रेत डालकर भी रख सकते हैं। अब इस मिट्टी में आप पानी डाल दीजिए। इस मिट्टी को हमें पूरा भिगा देना है। ये जितना पानी सोखेगा उतना आप इसमें डाल दें। इसे अच्छे से भिगा दें। मिट्टी हमारा पूरा भीगना बहुत ज़रूरी है, तभी ये काम करेगा। दोस्तों, ऐसी ट्रिक आपको हर कोई नहीं बताएगा जो मैं आपको बता रही हूँ। ऐसा देसी जुगाड़ जो हंड्रेड परसेंट काम करेगा। और अब इस मिट्टी वाले गमले को मैं रख देती हूँ साइड में। और अब बारी आती है वो खास ट्रिक की, मटके को हमें अच्छे से धोकर साफ पानी भरना है और हम इसमें वो पानी भरेंगे जो हम पीने वाले हैं। अगर आप आरओ यूज़ कर रहे हैं तो आरओ का वाटर भर लीजिए, अगर आप फिल्टर का यूज़ करते हैं तो फिल्टर का भर लीजिए। पूरी मटकी अच्छे से भर लीजिए और ऊपर से आप इसका ढक्कन कर दीजिए बंद। जब भी आपको इसका पानी चेंज करना हो दो से चार दिन बाद, तो आप मटके को ऐसे ही धोएं, उसके अंदर हाथ डालकर ना बिल्कुल भी ना धोएं। इससे आपका मटका भी अच्छा रहेगा और हमेशा ठंडा रहेगा।
जब भी आप इससे पानी निकाल कर पिएंगे ना तो आपको पानी भी बिल्कुल fridge की तरह ठंडा ठंडा पानी मिलता रहेगा। कितना भी आप बाहर का सेक पियो, जूस पियो, जब तक मटके का ठंडा पानी ना मिले ना तब तक प्यास नहीं बुझती। दोस्तों, मटके की जगह ना कोई ले ही नहीं सकता। अगर आपको मेरी ये ट्रिक पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और मेरे चैनल Gharelu Tips and Tricks को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।